एक बार एक लड़का गोतम बुद्ध के पास जाकर कहता है कि मेरे जिवन में बहुत अशान्ती है करपा करके आप मेरा मार्ग दर्शन कीजिए जिससे कि मैं इस अशान्ती से छुटकारा पास अगू गोतम बुद्ध लड़के से जिवन की अशान्ती का कारण पूछते हैं लड़का उत्तर देता है, अत्य दिक विचारों के कारण मेरे भीतर बहुत सारे विचार हैं, जिससे मेरा मन अशांत रहता है, बुद्धे मुस्कराते हुए कहते हैं, उपर आकाशकी और देखो, और बताओ, कि तुम्हें सूर्य दिख रहा है, लड़का उपर देखता है, और कहता है, दूप दिक रही है, बुद्धे उससे पुछते हैं, कि अगर तुम लगातार दूप में खड़े रहोगे, तब क्या होगा, वह कहता है, मुझे अच्य दिख गर्मी लगेगी, और शरिर में बेचे नहीं होगी, बुद्धे लड़के से फिर कहते हैं, कि अगर पुरे का काम है ताप देना, और ताप का काम है घर्मी लगना, ऐसे में दोश्ट तुम्हारा ही है, तुम धूप में जाकर खड़े हुए, जिससे कि तुम्हें घर्मी लगी, तुम्हें अगर शितलता चाहिए, तो तुम्हें छाव में रहना होगा, तिक इसी तरह चंचल मन का पिस्वभा होता है विचार और भावनों को जागरत करना विचार शन्भर के लिए होते हैं लेकिन विचार से पेदा हुई भावना है देर तक टीकी रहती है लेकिन यह तुम्हें निर्णाय लेना है कि तुम्हें विचार और भावनों के साथ चलना है या अलग दिशा बनानी है बुद्ध कहते हैं मन को शान्त करने के लिए तन के आयम पर काम करना सबसे आसान तरीका है शरिर के इस तर पर हमारी करमेंद्रिया और ज्यानेंद्रिया है करमेंद्रिया कर्म और ज्यानेंद्रिया ज्यान से चुड़ी होती है इससे हम अपने सब्वेन चिलता को बढ़ा सकते हैं यानि हम जो भी काम करे उसे अनन के साथ करे मन के आयाम से हटकर तन के आयाम पर जाने से तुम्हारा चित्त शान्थ होगा ऐसा करने से तुम मन के आयाम से हटकर शरिर के आयाम पर आ जाओगे ठीक उसी तरह जैसे तुम दूप से हटकर छाओ में आ सकते थे मन के आयाम से हटने पर तुमारी जहगरुकता तन पर आ जाएगी जब तुम तन के आयाम पर काम करोगे तब तुमारा चित्ध शान्थ होगा इसलिए हर काम को तंग के आयाम पर करने से मन्स वतह शांत हो जाता है लड़का बुद्ध से कहता है अपने भीदर के सूर को कैसे सुने बुद्ध कहते हैं किसी सांत इस्थान पर जाकर अपनी आखे बंद करो और मन की बिदर चल रहे शोर से हटकर बिदर के सूर को सुनने की कोशिश करो सूर निरंतर चलता रहता है लेकिन बाहर की शोर के कारण तुम अपने मन की बिदर चल रहे सूर को नहीं सुन पाते हो जब तुम अपने दुनों कानों को अपने हातों से बंद कर दोगे तब ही मन के सूर को सून पाओगे और इस तरह तुम मन की अशांती से दूर हो जाओगे और तुम्हारा मन शांत हो जाएगा